चश्मा को थोड़ा सा साफ कर लेते हैं काफी धूप खिली हुई है उपर और हम जा रहे हैं उपर छट पर पतंग उडाने देखते हैं कैसी हवा है और कैसा उड़ता है हमारा पतंग चलिए मैं मिलता हूं अभी आपको उपर अभी। यह सीड़िया ऊपर भी जाती है और कमाल की बात यह है कि यही सीड़िया नीचे भी आती है वाह ूआ है और यह रही अपनी दोर पड़िए यहांपर इसको उठाते हैं ठोड़ी सी बची अभी थोड़ी सी पुरा इसका पूरा हमने चलखडा लिया था तो अभी यह थोड़ी सी बच्ची है क्योंकि अभी सीजन खत्व हो चुका है काइट का सीजन तो थोड़ी सी बच्ची है अभी हम थोड़े दिनों में नई डौर भी लाएंगे अभी देखते हैं हमारा काइट किदर है पतंग कहा है एक ही बचाय बड़ा वाला वही देखते हैं किदर पड़ा है कहा पड़ा है और यह अपना पड़ा है बड़ा वाला पतंग जो की एक ही बचाय हमारे पास लास्ट है काफी बड़ा है और हवा भी अच्छी है आज अच् इसको दिखाता हूँ देखिए इतनी जगा पेस पे टेप लगी हुई है हर जगा टेप ही टेप है फिर भी हम इसको आज उड़ाएंगे कि शाइद आज कि उड़ने के बाद यह तूट जाए कि चलो वह हम देखेंगे पर देखिए हर जगा कि टेप है इसकी कि वहम देखिए उट झाएंगे झाल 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 देखिए गाईज यह उड़ाया यह पतंग अभी उतार लिया है अभी मैं मार्किट जाओंगा थोड़ी देर में तो और पतंग लेके होंगा छोटे वाले यह बड़ा वाला काफी डिफिकल्ट है उड़ाना कि हवा काफी तेज है बट उड़ाने में इतना मजा आ रहा है नहीं इसको पूछो मत काफी मस्त ऊड़ रहा था एक दम एक ही जगा पर खड़ा हुआ था बट हमारी दोर इतनी मजबूत नहीं है कि इस बड़े वाले पतंग को सम्हाल सके इसलिए मैं मार्किट जाओंगा भी छोटे वाले पतंग लेके आओंगा तो फिर हम उड़ाएंगे औ और आप से मिलेंगे तब तक के लिए थैंक्स पर वोचिंग बाई